हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं ब्रेड की बहुत ही ज़बरदस्त मिठाई। तो ये मिठाई आपने पहले नहीं खाई होगी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिए हैं आठ से दस ब्रेड, और ये मैंने थोड़ा सा मिल्क पाउडर ले लिया है और कस्टर्ड पाउडर ले लिया है, कुछ पिस्ते, चीनी, और ये हमने एक कप भर के फुल क्रीम दूध ले लिया है। तो सबसे पहले कढ़ाई के अंदर दूध डाल देते हैं और दूध को अच्छा सा मेल्ट करते हैं, और थोड़ा सा इसमें मैंने डाल दिया एक चम्मच के करीब घी। इससे हमारी जो मिठाई बनेगी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, उबाल आना अच्छा स्टा, स्टार्ट हो गया है दूध के अंदर, और आप देख रहे हैं दूध के अंदर फुल मलाई भी आ रही है अच्छी सी। तो इस मलाई को हमें साथ साथ में इसी के साथ मिला देना। ये हमारा मिल्क पाउडर है जिसे मैंने डाल दिया है। इससे दूध में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और बहुत ही ज़्यादा जल्दी से थिकनेस हो जाएगी इसकी, गाढ़ा हो जाएगा और बहुत ही अच्छी हमारी जो रबड़ी बनेगी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो फ्रेंड्स, इसको मैंने मिला दिया है, थोड़ा सा उबाल आने पर ही मिला दिया था। अगर ज़्यादा गर्म हो जाता तो इसमें गांठे वगैरह का डर लगता है, इसलिए इसमें जल्दी मिलाना पड़ता है। और ये देखिए, इसको अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं और बैटर हमारा गाढ़ा होना स्टार्ट हो चुका है थोड़ा थोड़ा, क्योंकि इसमें हमने मिल्क पाउडर डाल दिया, ये मावे का काम करेगा। तो इसे हमें कम से कम दस मिनट तक बनाना है, क्योंकि हमें इस दूध का आधा दूध करना है बिल्कुल। तो ये देखिए, इस प्रकार हम चलाते रहेंगे इसको बीच बीच में, और बिल्कुल लो मीडियम पर हम इसको फुल नहीं करेंगे गैस को, या तो फिर हमें चलाते ही रहना पड़ेगा, या फिर हम इसको कम गैस पर करके रख छोड़ देखते हैं। तो ये बहुत अच्छी सी इसकी जो बन जाएगा, मावा बन जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने चलाते चलाते काफ़ी टाइम हो चुका है, चार से पाँच मिनट हो चुकी हैं। अब हमें क्या करना है, आगे की जो प्रोसेस है वो कर लेते हैं। तो आप देख रहे हैं बिल्कुल थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना स्टार्ट हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे जो हमारा चीनी आती है, चीनी ली थी जो हमने एक कटोरी के करीब, वो चीनी इसमें ऐड करेंगे ताकि जो ब्रेड की मिठाई बनाएंगे वो बहुत ही टेस्टी बने। तो फ्रेंड्स, दूध को हमें अच्छा सा चलाना है, पाँच से दस मिनट तक ज़रूर चलाना है ताकि दूध में जो अच्छा सा गाढ़ापन आ जाए। इससे हमारी रबड़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। और फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखेंगे तभी आपको पता चलेगा कि मैंने किस स्टेज पर क्या की है। अभी मैं दूध को उबाल रही हूँ, तो इसमें जो हमें इसको गाढ़ा करना है उबालते उबालते, जैसे बिल्कुल एक के जी दूध लिया तो इसका हमें आधा के जी ही रखना है। तो देख सकते हैं आप, दूध हमारा अच्छा सा उबाल आ चुका है। देखिए, घी भी अच्छा सा मेल्ट हो चुका है इसके अंदर, और बहुत ही बढ़िया हमारा गाढ़ा गाढ़ा होना स्टार्ट हो चुका है। तो इसके अंदर अब आप डाल देंगे हम। और जो फ्रेंड्स मेरे नए चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर दीजिए। अब मैं इसमें डाल देती हूँ चीनी। चीनी मैंने यहाँ पर एक कटोरी ली थी, कम मीठा या ज़्यादा अपनी क्वांटिटी के हिसाब से आप कर सकते हैं। तो चीनी को भी अच्छा सा मिक्स कर लेते हैं इसके अंदर। और अब चीनी भी हमारी अच्छे से मिक्स हो गई है। आप देख रहे हैं कितना अच्छा सा उबाल आ चुका है इसके अंदर। तो इसका मतलब हमारी ग्रेवी बनने के लिए तैयार है।
तो फुल गैस करेंगे हम, क्योंकि हम पास में ही खड़े हैं इसलिए तो इसको चलाते रहे हैं, तो इसलिए फुल गैस कर लीजिए। तो फुल गैस में जल्दी बन जाएगी हमारी रबड़ी। अब मैं इसके अंदर डालूंगी कस्टर्ड पाउडर। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर कस्टर्ड पाउडर को हमेशा ही ठंडे दूध या ठंडे पानी में मिलाकर डाला जाता है, लेकिन मैंने यहाँ पर इसको इस तरीके से क्यों डाला है, इसका कारण ये कि कि इसमें हम डालेंगे तो इसमें छोटी छोटी गुठलियाँ सी बन जाएंगी और ये गुठलियाँ सी जो हमारी रबड़ी बनेगी उसमें बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो फ्रेंड्स, इसलिए मैंने यहाँ पर कस्टर्ड को बिना दूध के साथ मिक्स किए हुए सूखा ही डाल दिया है। तो आप देख सकते हैं इसमें छोटी छोटी गांठें सी बनी है। इसका इसे दूर से अगर हम देखना चाहें तो ऐसे लग रहे हैं कि जैसे हमने आम को इसके अंदर करके डाला हो, लेकिन ये कस्टर्ड पाउडर है। तो फ्रेंड्स, इस बात का आप ध्यान रखिए, अगर आप इस तरीके से नहीं चाहते हैं तो आप इसको ठंडे पानी में या ठंडे दूध के साथ इसको घोल कर डाल सकते हैं, जिससे हमारी जो दूध की थिकनेस है वो एकदम गाढ़ी हो जाएगी। और कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद में आपको इसको चलाते रहना है, लगातार बंद नहीं करना है। तो आप देख सकते हैं दूध और कस्टर्ड डालने के बाद में बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है, एकदम गाढ़ा गाढ़ा जो ग्रेवी बनती है, जो रबड़ी बनती है, बिल्कुल वैसी बन के तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, अब इसको हम थोड़ी देर और चला लेते हैं ताकि ये अच्छा सा मिक्स हो जाए और थोड़ा गाढ़ापन भी आ जाए इसके अंदर। अभी थोड़ी कम है, जैसे जैसे इसमें उबाल आएगा ये वैसे वैसे गाढ़ा होता जाएगा, क्योंकि ये कस्टर्ड है। तो आप देख सकते हैं इसका कलर कितना सुंदर आ चुका है। अभी अभी इसके अंदर हम कुछ भी नहीं डालेंगे, ड्राई फ्रूट वगैरह कुछ भी नहीं डालेंगे। तो अब देखिए फ्रेंड्स, अभी ये देखिए अच्छा सा मिक्स हो चुका है। अब थोड़े से ड्राई फ्रूट डाल देते हैं इसके अंदर हम। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर थोड़े पिस्ता ले लिए हैं। पिस्ता ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डाल दीजिए, अगर नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। बगैर अगर फ्रूट ड्राई फ्रूट के अगर आप बनाएंगे तो भी बहुत टेस्टी बनेगी। तो फ्रेंड्स, अब हमें क्या करना है कि ब्रेड की जो हमें साइडों की स्लाइस होती है उसको हमें हटा लेना है, बिल्कुल जो ब्लैक ब्लैक होता है उसको हटा लेना है। एक ट्रे को हम ग्रीस कर लेते हैं। अब हमारी रबड़ी को नीचे उतार लेते हैं, उसको ठंडा कर लेते हैं। ठंडा करने के बाद में देखिए पूरी ट्रे को हम इस तरीके से इस रबड़ी से कवर कर देंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने इसको पूरा कवर कर दिया है। अब इसके ऊपर रखेंगे हम ब्रेड। देखिए इस प्रकार से सारी ब्रेडों को मैं लगा देती हूँ और जो इनके बीच में अगर हमें गैप दिखाई देगा तो उसके अंदर हम इस कस्टर्ड पाउडर को भरेंगे, ताकि जो हमारी बर्फ़ी बने वो बिल्कुल एकदम स्मूथ से बने और एकदम बढ़िया तरीके से बने। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं इसके ऊपर से और रबड़ी डाल रही हूँ। फिर से हमने एक एक ब्रेड और लगा दी है, फिर से हमने रबड़ी डाल दी है। इस प्रकार से मैं यहाँ पर दो दो ब्रेड की जो स्लाइस है दिख रही है आपको, दो दो ब्रेड की बना रखी है ताकि जो हमारी बर्फ़ी बने थोड़ी मोटी बने। और ये देखिए इस तरीके से मैं पूरा जो रबड़ी बची है वो साइडों में करा देती हूँ ताकि ये जगह जो बची है इसमें कोट हो जाए ब्रेड पूरी। अब इसमें मैं डाल देती हूँ थोड़ा सा मैंने नारियल जो घर पर ही रहता है उसको कद्दूकस किया है, और कुछ पिस्ता, कुछ बादाम और कुछ काजू ड्राई फ्रूट जिनको मैंने थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा क्रैश कर लिया था, टुकड़ों में कर लिया था, छोटे टुकड़ों में।
तो देखिए फ्रेंड्स, रबड़ी वाली मिठाई हमारी, ब्रेड वाली मिठाई हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हमें इसको ठंडा करने के लिए दो घंटे तक फ्रीज के अंदर रखना है रूम टेम्परेचर पर। बहुत ही बढ़िया बनेगी हमारी ये बर्फ़ी। फ्रेंड्स, सभी बर्फ़ी फैल हो जाएंगी इसके आगे अगर आप इसको ट्राई करेंगे तो तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी शानदार हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। आप देख रहे हैं, मैं आपको काट के पीसेज में दिखा रही हूँ। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा। और जो मेरे चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी शानदार हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। आप देख रहे हैं जो हमारा कस्टर्ड हमने डाला था जिसमें छोटी छोटी गुठलियाँ सी पड़ गई थी, उससे जो हमारा कलर आया है बहुत ही टेस्टी आया है और बहुत ही सुंदर लग रहा है। और खाने में तो फ्रेंड्स इसका क्या कहना, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक ऐसी सिंपल सी रेसिपी के साथ Laxmi kitchen में। धन्यवाद, बाय बाय, thank you.